नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्राम विकास अधिकारी 2021 के परीक्षा परिणाम को लेकर। तो आज का ये वीडियो राजस्थान के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण इसीलिए है कि राजस्थान के इतिहास में पहली बार कोई परीक्षा परिणाम इतना जल्दी घोषित किया जा रहा है। तो आइए मैं आपको एक ट्वीट बता देता हूँ। ये ट्वीट है राजस्थान बेरोजगार एकीकृत संघ के अध्यक्ष उपेन यादव का। उपेन यादव ने आज 10 बजे के करीब ट्वीट किया था कि vdo परीक्षा का परिणाम इस वीक में आने की पूरी संभावना है। यदि कोई तकनीकी समस्या की समस्या नहीं रही तो अगले वीक परीक्षा परिणाम घोषित किया जाएगा। तो ये थी vdo mains के सब मेंस में परीक्षा देने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ही खास न्यूज़। देख लीजिए, अगर vdo mains का परीक्षा परिणाम तकनीकी समस्या नहीं हुई तो इसी वीक जारी कर दिया जाएगा, और अगर कोई तकनीकी समस्या आई तो अगले वीक पक्का जारी कर दिया जाएगा। और ये राजस्थान के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा कि किसी परीक्षा का परिणाम इतना जल्दी घोषित किया जा रहा है। और ये नीचे लिखा हुआ है, अगले वीक में कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का परीक्षा परिणाम भी जारी कर दिया जाएगा। अगर ये परीक्षा परिणाम जारी नहीं होता है अगले वीक तो 8 अगस्त को 11 बजे सभी अभ्यर्थी बोर्ड पहुँचे और परिणाम को लेकर चेयरमैन चेयरमैन से मुलाकात की जाएगी। तो कंप्यूटर अनुदेशक वालों के लिए भी बहुत खास न्यूज़ है कि अगर अगले वीक उनका परीक्षा परिणाम जारी नहीं होता है तो 8 अगस्त को वो 11 बजे बोर्ड पहुँचे और उपेन यादव की अध्यक्षता में चेयरमैन से मुलाकात की जाएगी और उनसे बात की जाएगी। तो और vdo mains result को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा था, जैसे कि जोधपुर में पेपर खुले मिले थे और कहीं पे डमी अभ्यर्थी भी बैठे थे और कोई एक ऐसा ऐप था जिसके बारे में बताया जा रहा था कि उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आए थे। तो इन सब विवादों के बीच ये परीक्षा परिणाम इतना जल्दी निकाला जा रहा है। आगे vdo mains से संबंधित कोई भी अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और अधिक से अधिक लोगों तक इस बात को पहुंचाएं। धन्यवाद।